नमस्कार दोस्तों, Priyanka the kitchen queen में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे साबुत लाल मिर्च से टेस्टी अचार बनाना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अचार बनाने के लिए सबसे पहले हम साबुत लाल मिर्च को साफ पानी से वॉश कर लेंगे। इसके ऊपर लगा हुआ पानी हम सूखे कपड़े से हटा लेंगे और मिर्ची को इस प्रकार से कट करके तैयार कर लेंगे। इसके बाद में अचार के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए हम वन टेबल स्पून मेथी लेंगे, टू टेबल स्पून काली सरसों लेंगे, टू टेबल स्पून पीली सरसों लेंगे, टू टेबल स्पून धनिया लेंगे, टू टेबल स्पून अजवाइन लेंगे, टू टेबल स्पून सौंफ लेंगे और इन सबको हम चार पाँच मिनट लो फ्लेम पे भून लेंगे। जब तक कि मसालों के अंदर से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे तब तक हम इसको लो फ्लेम पे भूनेंगे। जब मसाले भून जाएं इसके बाद में हम इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसको मिक्सी में हल्का दरदरा पीस लेंगे। इसके बाद में हम एक पैन में तेल गरम कर लेंगे। तेल हम यहाँ सरसों का लेंगे। तेल गरम होने के बाद में हम इसके अंदर जीरा डाल लेंगे और जीरे को अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद में हम इनको ठंडा कर लेंगे। तेल ठंडा होने के बाद में हमने जो मिर्ची काट के रखी है वो इसके अंदर डाल लेंगे। वन टेबल स्पून कलौंजी डाल लेंगे। चार टेबल स्पून जो हमने मसाले पीस के रखे हैं वो डाल लेंगे। वन टेबल स्पून नमक डालेंगे और वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक आप अपनी पसंद से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इनको हम अच्छे से मिला लेंगे। इस प्रकार से हमने ये टेस्टी अचार बना के तैयार कर लिया है। इसके बाद में हम इसको एक सूखे कांच के डब्बे में डाल लेंगे और इसको तीन चार दिन के बाद में खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आपको ध्यान रखना है, जिस भी डब्बे में आप अचार डालें वो डब्बा सूखा और क्लीन होना चाहिए। अगर डब्बा गीला होगा तो अचार हमारा जल्दी ख़राब हो जाएगा। इसके लिए हम सूखे डब्बे का यूज करेंगे और क्लीन डब्बे का यूज करेंगे। इस प्रकार से हमने टेस्टी अचार बना के तैयार कर लिया है। अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई तो आप भी इसको एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। ये आपको और आपके परिवार को बेहद पसंद आएगा।